हेलो बच्चों, मैं Sunil kumar singh, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आपको रीजनिंग का कुछ प्रॉब्लम लेकर के आए हैं। वो देखिए ये कैसे बनता है और कैसे क्या इसमें ट्रिक लगता है, किस तरह से सोचना पड़ता है, ये आप पूरी तरह से आज हम बताएंगे। अगर मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए तो हम वीडियो देखते हैं, ये देखते हैं प्रॉब्लम कैसे होगा। तो हम यहाँ पर इस क्वेश्चन में देख रहे हैं कि छत्तीस है, तीस है, बारह है, यानी कि हमको निकालना हमको क्या है, ये कोना वाला, ठीक है। तो को, कोना कोना में दिया हुआ है फोर्टी टू, फोर और छत्तीस। तो इससे क्या लगता है, इससे लग रहा है कि हमको इसमें कुछ भी करें तो माइनस कम आना चाहिए, जैसे कि इस दोनों को जोड़ करके घटाना पड़ेगा तब ना आएगा, या या तो इसको डिवाइड करना होगा तब आएगा, या तो बहुत दोनों को घटा करके और कम अंक से गुना करना होगा, ये भी हो सकता है। लेकिन इसमें हम जोड़ को कम से कम क्या सोचना है कि क्या करें कि कम से कम, मतलब कि आसपास में ही जोड़ करें, घटाव करें, इसी टाइप का हमको सोचना होगा। बहुत लंबा लंबा इसमें गुना की सोचने का ज़रूरत नहीं है। तो हम इसको जोड़ सोचते हैं पहले। तो तीस और बारह कितना होता है, बयालीस। तो बयालीस तो आ नहीं रहा है, घटा करके देखेंगे तो, तो तीस में से बारह घटा, तो घटा करके देखिए तीस में से बारह घटा रहे हैं तो कितना आ जा रहा है हमारा, तो आठ और एक, अट्ठारह आ जा रहा है, ये भी नहीं आ रहा है। लेकिन हाँ देखिए यहीं पर तीस में से बारह घटाएं तो अट्ठारह आ गया, ठीक है, घटाएं तो अट्ठारह आ गया। अब अट्ठारह दूनी के छत्तीस होता है ना, तो अट्ठारह को दो से गुना करेंगे तो हमारा कितना आ जा रहा है, छत्तीस। तो ये आ गया, ठीक है। अट्ठारह में से दो को, इसमें से इसको घटा करके दो से गुना कर दिए तो छत्तीस हमारा आ गया। अब उसी तरह ये दोनों को इसमें चौदह में से बारह घटा कर घटाएंगे और दो से गुना करेंगे तो चार आ जाना चाहिए। तो इसमें क्या है, चौदह माइनस बारह गुने दो, ठीक है, चौदह में से बारह घटा तो दो, दो गुने दो इक्वल टू चार, ये भी हमारा आ गया। अब उसी तरह इसको देखेंगे, पैंतीस माइनस चौदह गुने दो, पैंतीस में से चौदह गया तो एक और दो, इक्कीस गुने दो यानी कि फोर्टी टू, फोर्टी टू आ गया। अब उसी तरह हमको इस पाँच पैंतीस में से तीस को घटा देना है, पैंतीस में से तीस को घटाएंगे और गुना कर देंगे दो से, तो पैंतीस में से तीस घटा तो हमारा हुआ पाँच, और इसको गुना कर दिए दो से तो ये हमारा हो गया दस। तो यहाँ पर दस आ रहा है। देखिए ऑप्शन देखिए इधर दिया हुआ ऑप्शन ए है चार, बी है पच्चीस, सी है छत्तीस, डी है दस। तो हमारा दस आया, इसलिए आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। देखिए ये question C G P C P S C में दो हज़ार उन्नीस में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है।
तो चलिए देखते हैं ये वाला क्वेश्चन कैसे बनता है। तो देखिए इसमें तीन दिया हुआ है, जैसे कि एक फिगर यहाँ है, एक फिगर यहाँ और एक फिगर यहाँ पर है। तो इसमें पहला फिगर में क्या है, चार दो बहत्तर यहाँ पर है, यहाँ तीन है, यहाँ तीन है। इसमें नौ चार सात सौ बीस है, दस है, दो है। इसमें क्या है, छः बीस एक और छः यहाँ पर निकालना है। देखिए ये चीज़ को देख करके हमको लगता है कि इसमें गुना करना होगा, ठीक है। बिना गुना किए हुए छोटा अंक से बड़ा अंक नहीं आता, इसलिए हमको गुना करना ही होगा, ठीक है। तो आप देखिए इसमें क्या क्या सोच सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर है चार और दो, चार दो है और यहाँ तीन और तीन तीन है। तो क्या करेंगे कितना है, तो इसको गुना ही करना पड़ेगा, दूसरा जोड़ और घटा तो सोच ही नहीं सकते इसमें। बहत्तर लाने के लिए जोड़ेंगे सबको तभी बहत्तर नहीं आएगा, घटाएंगे तभी बहत्तर नहीं आएगा, इसलिए हमको इसमें गुना ही करना होगा। तो देखिए, और इसका ऑप्शन दिया हुआ है, ए का देखिए ऑप्शन है, ए का बहत्तर, बी का सात सौ बीस, सी का सात हज़ार दो सौ और डी का अड़तीस। ये यूपी बीएड में आया हुआ है, दो हज़ार बारह का क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें कैसे बनेगा ये, तो पहले आप क्या कीजिए कि जोड़ घटा जोड़ना तो इस सो, सोचना ही नहीं है, इसलिए हमको पहले क्या करना होगा कि ये दोनों को गुना कीजिए, ठीक है। चार और दो को गुना कीजिए, चार गुने दो कितना हो गया हमारा आठ, और तीन गुने तीन, तीन गुने तीन करेंगे तो हमारा हो गया नौ, ठीक है। गुना किए और नौ आठ नवा बहत्तर, देखिए आ रहा है ना, आठ नवा बहत्तर, तो ये हमारा बहत्तर आ जाएगा। ये आठ फिर आठ गुने ये नौ किए, दोनों को गुना करके तो बहत्तर हमारा आ गया, ठीक है। इसलिए इसलिए हम बोले कि छोटा, जब छोटा अंक दिया हो और निकालना बहुत बड़ा अंक है तो हमको गुना करने के सिवा दूसरा कोई उपाय नहीं है, तो हमको गुना ही करना होगा। तो गुना करके किए तो देखिए निकल गया। उसी तरह देखिए यहाँ पर भी छोटा छोटा है लेकिन ये बहुत बड़ा है, तो उस हिसाब से हमको क्या करना होगा, बिना गुना किए हुए नहीं निकलेगा। तो इसको इसमें दूसरा चीज़ सोचना ही नहीं है, केवल हमको गुना के बारे में सोचना है। तो नौ चौके छत्तीस, आप ऐसे भी सोच सकते हैं, लेकिन ऐसे आएगा कि नहीं आएगा वो, जैसे कि मान लीजिए कि नौ गुने दस ये हो गया नब्बे, ठीक है, नौ गुने दस चार दूनी के आठ, ये आठ हो गया, ये दोनों को गुना कीजिएगा तो आठ नौ बहत्तर, ये भी आ जा रहा है, ठीक है। नौ इसको गुना कीजिए, देखिए इसको भी गुना करने से आता है, हम तो वैसे कर रहे थे, आप सोचने सोचने की बात है। देखिए हम तो सोच रहे थे कि चार तीन बारह और तीन दूनी के छः, बारह छक्के बारह छक बहत्तर, वो भी आ रहा है। हम हम क्या गुना किए कि चार गुने दो, चार गुने दो किए, तीन गुने तीन किए तो आ गया बहत्तर। लेकिन आप अगर सोच लेते हैं कि चार गुने तीन, ठीक है, अगर इसको देखिए मिटा देते हैं, फिर से एक दूसरा दूसरा सोच के बारे में बताते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि हम तो ऐसे सोचे थे, सोच करके बनाए, लेकिन अगर आप मान लीजिए सोचते हैं यानी कि छः, दो गुने तीन यानी कि कितना हो रहा है छः। अब एक ठो चार गुने तीन, चार तीन बारह, चार गुने तीन ये आ गया बारह। अब बारह गुने छः करना है तो बारह गुने छः करेंगे तो बारह पच्चीस बारह छः बहत्तर, बहत्तर आ गया, ठीक है। तो आप ऐसे भी जोड़ करके इसको ला सकते हैं और ऐसे भी जोड़ करके ला सकते हैं, तो दोनों तरह से जोड़िएगा तो आ जा रहा है। तो आप जैसे भी सोचना है इसको सोच लीजिए। चलिए अगला, लेकिन अगला में भी अगर आ जाता है तब ये होगा, नहीं आता है तो फिर एक ही तरह से सोचना है, जिस तरह से जो जिस तरह से आएगा वही हमको काम करेगा। जैसे कि इसमें नौ चौके बत्तीस, नौ चौ नौ गुने चार किए तो नौ चौके नौ अठारह नौ चौके छत्तीस होता है ना, नौ चौके छत्तीस। और दस गुने दो किए तो बीस, दस गुने दो किए तो बीस, ठीक है। दोनों को अब फिर ये दोनों को हम गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो छक्के बारह के दो हाथ में बचा एक, तीन दूनी के छः, छः एक सात, सात सौ बीस आ रहा है, आ रहा है ना। तो हम क्या किए कि इसको इसको गुना किए, लेकिन आप अगर चाहिएगा तो ऐसे भी करके देख देख लीजिए कि आता है कि नहीं। तो ऐसे करके देखते हैं, वैसे करके देखते हैं। तो हम क्या करेंगे, नौ को दस से गुना करते हैं तो नाइन गुने दस, तो ये कितना कितना होना चाहिए, नब्बे। ये नब्बे हो गया। चार गुने दो यानी कि आठ, चार गुने दो यानी कि आठ। अब आठ नवा बहत्तर, ऐसे भी आ रहा है सात सौ बीस, सात सौ बीस आ जा रहा है ना, सात सौ बीस आ रहा है, ऐसे भी आ रहा है। तो आप इसको किसी किस तरह भी से कर दीजिए, इधर से ऐसे भी कर कीजिएगा तब भी आएगा और ऐसे भी कीजिएगा तब भी आएगा। तो आप ऐसे ही कर दीजिए, छः गुने वन इक्वल टू हो गया हमारा छः, और छः दूनी के बारह, बीस गुने छः किएगा तो छः दूनी के बारह, एक सौ बीस, और इसको गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, छः दूनी के बारह के दो हाथ में बचा एक के छः एक सात जीरो, सात सौ बीस आएगा। यहाँ पर कितना आएगा हमारा, सात सौ बीस, यही हमारा आंसर होगा। देखिए आंसर में भी दिया हुआ दिया हुआ है कि बहत्तर, देखिए सात सौ बीस यहाँ दिया हुआ है, यही इसलिए हमारा आंसर सात सौ बीस हो जाएगा। तो चलिए ये वाला क्वेश्चन देखते हैं कैसे बनता है।
तो इसको बनाने के लिए क्या है कि जैसे कि तीन पंद्रह सत्ताईस है और छः इकतीस और छप्पन और यहाँ नौ इक्यासी और इसको निकालना है हमको। तो इसमें देखिए क्या करें कि हमारा पंद्रह आ जाए, ठीक है। ये इसमें हमको क्या करें कि पंद्रह आ जाए, इस इसमें हमको क्या करना होगा कि इकतीस आ जाए, तभी ना ये वाला निकाल सकते हैं। तो हम अब सोचिए इसमें कि क्या करना होगा कि हमको एक पंद्रह आ जाएगा। तो पंद्रह लाने के लिए इसमें से इसको घटाएंगे तो पंद्रह, इसमें तो घटाव घटाव ही करना होगा, घटाव करना होगा या जोड़ना होगा। जोड़ने से देखिए जोड़िएगा या घटाइएगा दो ही चीज़ इसमें कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें अंक बहुत बड़ा बड़ा नहीं है, इसमें छोटा ही छोटा अंक है, इसलिए इसमें जोड़ और घटाव बस दो ही चीज़ सोच सकते हैं। तो आप देखिए इसको जोड़ रहे हैं तो जोड़िए तो सत्ताईस और तीन तीस, पंद्रह नहीं आ रहा है, छः और छः बारह और ए, मतलब सिक्सटी टू आ रहा है ना, छः छः बारह के दो हाथ में बचा है, सिक्सटी टू आ रहा है, और ये इसको जोड़िएगा तो नब्बे आ रहा है। तो हमको क्या करना होगा, देखिए अगर इसको दोनों को जोड़ रहे हैं तो पंद्रह तो नहीं आ रहा है, क्या आ रहा है तीस, लेकिन हम अगर सत्ताईस प्लस तीन करते हैं तो कितना आ जा रहा है हमारा, आ जा रहा है तीस। अब इसको तीस को क्या करेंगे कि पंद्रह आ जाएगा, तो तीस को सिंपल दो से डिवाइड कर देंगे तो हमारा पंद्रह आ जाएगा। इस दोनों को जोड़ करके आया तीस, तीस को दो से डिवाइड करते हैं तो पंद्रह आ जा रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गया, लेकिन अब देखिए इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर इसमें भी आएगा तो ये फॉर्म, ये ट्रिक लागू हो जाएगा। तो देखिए इसमें क्या क्या है, तो फिफ्टी सिक्स प्लस सिक्स, तो जोड़ेंगे तो छः छः बारह के दो हाथ में बचा है एक के, और पाँच एक छः, ठीक है। छः को डिवाइड करेंगे कितना से, दो से, यहाँ दो से किया ना डिवाइड, तो यहाँ भी दो से ही करेंगे, या तीन से भी कर सकते थे, क्या कि वो है अगर क्वेश्चन अगर दो से करके देखते हैं कि दो से है कि नहीं, तो दो तिहाई छः और दो एक एक, तो इकतीस आ जा रहा है। यानी कि हमको सब दोनों को जोड़ करके दो से डिवाइड ही करना होगा इस क्वेश्चन इसको निकालने के लिए, ठीक है। ये दोनों से क्या पता चलता है हमको कि ये दोनों को जोड़ करके दो से डिवाइड कर देंगे तो हमारा आ जा रहा है, इसमें भी वही आ गया, जब इसमें और इसमें आ गया तो इसमें भी वही आना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, देखिए इक्यासी प्लस नौ जोड़े तो हमारा आ गया नब्बे। नब्बे को क्या करना है, दो से डिवाइड करना है, तो हम दो से डिवाइड कर दिए तो ये हो गया हमारा पैंतालीस। अब देख लीजिए कि पैंतालीस आंसर में है कि नहीं, देखिए है पैंतालीस है आंसर में, सी नंबर, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो चलिए ये क्वेश्चन देखते हैं ये कैसे बनेगा। अब इसमें हमको देखना है कि दो तीन चार और पच्चीस निकालना है हमको ये वाला, तो हमको क्या करना है कि ये तीनों को देख, जोड़ जोड़ कीजिए, घटाव कीजिए, जो करके भी गुना कीजिए और 25 लाना है और इसको करके इकहत्तर लाना है, इससे हमको फिर ये लाना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि 25 आएगा तो इसको हम जोड़ेंगे तो 25 तो नहीं आएगा, ठीक है, जोड़ने से 25 नहीं आएगा क्योंकि छोटा छोटा है, ये थोड़ा ज़्यादा है, बड़ा है। तो अगर सब छोटा छोटा अंक है और निकालना है हमको बड़ा अंक तो क्या करना होगा, गुना करना होगा। सिंपल, पहले भी हम, मेरा इसके पहले भी एक वीडियो है उसको भी आप देख लीजिएगा, और सेकंड वीडियो सेकंड पार्ट है ये। तो इसमें क्या कर, क्या है कि ये सब छोटा छोटा है तो हमको और निकालना है हमको बड़ा अंक, तो छोटा छोटा अंक दिया रहेगा और निकालना रहेगा बड़ा अंक, तो उसका एक ही है कि उसमें हमको दूसरा कुछ नहीं सोचना है, केवल गुना सोचना है, ठीक है। उसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तभी बड़ा अंक आएगा। तो हम देखिए इसमें क्या है कि दो गुने तीन गुने चार, इसको हम गुना कर दिए सबको, तो तीन दूनी के छः, छः चौके चौबीस, चौबीस आ रहा है, लेकिन आना है कितना हमको पच्चीस। तो मान लीजिए कि अगर पच्चीस नहीं आता, इसको देखिए तो छोड़ दीजिए इसको, ठीक है। अब इसको देखिए गुना ही से आएगा, लेकिन और कुछ से नहीं आएगा, गुना ही करने से आएगा। अब इसको देख लीजिए, पाँच गुने सात गुने दो, तो कितना, सात पच्चे पैंतीस, पैंतीस दूनी के सत्तर, ठीक है। तो ये दोनों में देखिए यहाँ गुना किए तो चौबीस आया हमारा, जबकि यहाँ है पच्चीस। इसको गुना किए तो हमारा आ रहा है सत्तर, लेकिन है ही वहाँ पर इकहत्तर। तो अगर इसमें हम इसको गुना करने के बाद अगर प्लस वन कर देंगे तो पच्चीस आ जाएगा, आ जाएगा। तो इसमें भी प्लस वन कर देंगे तो इकहत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो वही चीज़ अगर इसमें कर देंगे तो हमारा आंसर भी आ जाएगा। तो क्या करेंगे, वन गुने फाइव गुने सिक्स को करेंगे तो पाँच छः के तीस, तीस को एक से गुना करेंगे तो तीस, तीस गुन तीस प्लस वन तो हमारा आ गया इकतीस, ठीक है। तो हमारा आंसर हो गया इकतीस। देखिए इकतीस ए में है इकतीस, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। समझ में आ रहा होगा, तो समझ में आ रहा हो तो लाइक भी कर दीजिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, इसको कैसे बनाते हैं। तो इस क्वेश्चन को बनाने के लिए इसमें भी देखिए क्या है कि अट्ठारह तीन छः और इक्कीस, इक्कीस नौ चार और छब्बीस, और इस तरह से ये हमको निकालना है। क्या आपको इस क्वेश्चन को देखने से लग रहा है कि इसमें गुना का कुछ काम है, गुना करने से ये निकलेगा? ये गुना करने से निकलेगा ही नहीं, क्या है कि किसी को भी गुना कीजिएगा तो ज़्यादा आ जाएगा। छः त्रि अट्ठारह, ठीक है। अब नौ चौके छत्तीस, ये सब आठ त्रि के सोलह तिरी के चौबीस, लेकिन आ, तो हमारा चार अंक है ना, तो क्या तीन को गुना करने से इतना आएगा? कभी नहीं आएगा। इधर से छब्बीस को गुना कीजिएगा तो आएगा नहीं आएगा। ये दोनों को गुना करके इसमें से घटाइएगा तो तभी नहीं आएगा। छः तिरी अट्ठारह, फिर तो ये होगा नहीं, इसलिए। लेकिन इसमें हमको छः, इसमें जोड़ जोड़ जब भी करेंगे तो जोड़ करेंगे और घटाव करेंगे तभी हमारा आएगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि देखिए हमको लाना है क्या इक्कीस, क्योंकि ये निकालना है तो हमको इक्कीस के बारे में सोचना हो पड़ेगा। अट्ठारह, तीन और छः को क्या करें कि इक्कीस आ जाए, ठीक है। तो सोचिए इसमें क्या है कि अट्ठारह, अट्ठारह और इक्कीस को लाना है तो अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, मतलब तीन इसमें जोड़ देंगे तो हमारा इक्कीस आ जाएगा, ठीक है। तो अट्ठारह, अट्ठारह, छः, लेकिन यूज भी सबका करना है, ठीक है, तब आंसर आएगा। ऐसा नहीं कि तीन यहाँ आ गया तो तीन, तो छः में से तीन को अगर घटा देंगे तो आ जा रहा है छः में से, छः में से तीन को घटा दीजिए तो हमारा आ जा रहा है, ये हो जाएगा अट्ठारह प्लस और तीन, इक्कीस आ जा रहा है। हम क्या किए कि अट्ठारह और छः में से तीन घटा दिए तो तीन आया, तीन को अट्ठारह में जोड़ करके इक्कीस ला दिए, ठीक है, तो आ गया। अब इसमें देखिए, इसमें क्या है, इक्कीस है और नौ चार को छब्बीस लाना है, तो नौ में से चार घटा, चार में से तो नौ, इसमें से देखिए इसमें क्या किए थे, छः में से नौ घटा, तो हमको क्या करना है, जो बड़ा अंक है उसमें से छोटा अंक को घटा करके उसको जोड़ देना इसमें, ठीक है। हम इक्कीस है तो इक्कीस प्लस इक्कीस, इक्कीस प्लस और बड़ा अंक नौ, नौ में से चार घटा तो पाँच, पाँच को जोड़ दिए तो देखिए हमारा छब्बीस आ जा रहा है, ठीक है, छब्बीस आ जा रहा है। इसमें भी क्या किए, अट्ठारह को छः में से तीन जोड़े तो इक्कीस आ गया, इसमें भी नौ में से चार जोड़े तो छब्बीस आ गया। वही चीज़ इसमें करना है। तो इसमें चौबीस में अगर हम चौबीस जोड़, अब अट्ठारह को तीन से, तीन, अठ, आठ को तीन से माइनस करते हैं तो कितना आ जा रहा है, तो पाँच, पाँच और चौबीस, यहाँ पाँच हो गया तो पाँच और चौबीस कितना हो गया, उनतीस। अगर उनतीस आंसर है तो आ जाएगा। देखिए उन क्वेश्चन हमारा है, आंसर है, देखिए यहाँ पर डी, डी नंबर में उनतीस है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन एसएससी सीजीएल का 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है।